Hey guys, welcome to M M academy. मैं हूं शशांक लखेरा और एक huge victory, Gabriel Boric Chile के न्यू प्रेसिडेंट बन गए हैं। न्यू प्रेसिडेंट बनने के साथ साथ ये चिले के और साउथ अमेरिका के सबसे यंगेस्ट प्रेसिडेंट हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैप में देख लेते हैं चिले को। तो ये है इंडिया, और अगर हमको चिले जाना हो तो यहाँ से हमको मूव करना होगा ईस्ट की तरफ। सो बेसिकली पैसिफिक ओशन के पास आपको मिलेगा यहाँ पे चिले, और चिले एक साउथ अमेरिकन देश है। तो बेसिकली यहाँ पे आपको इसकी जो है कैपिटल मिलेगी सेंटियागो। और चिले नॉर्थ में अपनी बॉर्डर पेरू से शेयर करता है, ईस्ट में बोलिविया अर्जेंटीना से शेयर करता है। नाउ ये बात तो हो गई लोकेशन की, लेकिन अगर आप चिले की हिस्ट्री में देखोगे तो चिले की हिस्ट्री में आपको एक डार्क चैप्टर भी देखने को मिलेगा, वो है डिक्टेटरशिप का। 1973 से लेके 1990 तक, मतलब 17 साल तक चिले में मिलिट्री कूप रहा, मतलब मिलिट्री का शासन रहा। जैसे आज के समय हमको म्यांमार में देखने को मिलता है, म्यांमार में मिलिट्री का शासन है, आंग सान सूकी को जो है जेल में डाल दिया गया है, वैसे ही मिलिट्री डिक्टेटरशिप हमको चिले में देखने को मिलती है। और देखो, जब मिलिट्री का राज था चिले में, उस समय बहुत ही हाई लेवल पे एग्जीक्यूशन किया गया। करीब 3000 लोगों की यहाँ पे डेथ हुई थी और वो मिसिंग है। इसके अलावा करीब जो प्रिजनर्स हैं, करीब 10,000 जो प्रिजनर्स हैं, उनको यहाँ पे टॉर्चर किया गया। और यहाँ पे ये भी बताया जाता है कि करीब 2 लाख लोग जो हैं वो एग्जाइल किए गए। और चिले के लोग यही प्रार्थना करते हैं कि जिस तरीके की डिक्टेटरशिप हमको पास में देखने को मिली है, मिलिट्री रूल हमको पास में देखने को मिला है, वैसा हमको कभी देखने को ना मिले भविष्य में। अब ये बात तो हो गई पास्ट की, लेकिन अगर हम आज की बात करें तो रिसेंटली जो Gabriel Boric हैं वो चिले के यंगेस्ट प्रेसिडेंट जो हैं इलेक्ट हुए हैं और पूरी वर्ल्ड वाइड मीडिया इसको कवर कर रही है, क्योंकि ये एक सिंबल ऑफ होप है, क्योंकि जो न्यू जनरेशन है वो यहाँ पे इनसे बहुत सारी उम्मीदें लगा के बैठी है कि ये जो प्रेसिडेंट है वो हमारे लिए यहाँ पे बहुत कुछ करेंगे। मेनली ये यहाँ पे एक टीचर थे, उसके बाद इन्होंने इलेक्शन को कंटेस्ट किया। तो किस तरीके से चिले में इलेक्शन प्रोसेस है, किस प्रोसेस को वो फॉलो करते हैं, इंडिया और चिले के रिलेशंस कैसे हैं, काफ़ी कुछ हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे ऐप के थ्रू कर सकते हो। आपको करना क्या होगा, सिंपली ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी जो है विजिट कर सकते हो। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपसे यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछूंगा, what is the currency of Chile? Chile की कैपिटल तो मैंने आपको बता दी कि सेंटियागो जो है कैपिटल है, लेकिन वहां की करेंसी क्या है? ऑप्शन है Chilean peso, Chilean dollar, Chilean euro या चिलियन रियाल। तो सही उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और वीडियो के अंत में मैं आपको जवाब दूंगा ही। ना सबसे पहले हम जो है चिले को एक बार मैप में और देख लेते हैं। तो ये है चिले का मैप।
और चिले की कैपिटल है सेंटियागो। चिले अपनी बॉर्डर साउथ पैसिफिक ओशन से जो है यहाँ पे शेयर करता है। इसके अलावा आपको साउथ अमेरिका में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंज भी देखने को मिलेगी, जिसको वर्ल्ड की लार्जेस्ट माउंटेन रेंज कहा जाता है, जिसका नाम है एंडीज। जी हाँ, एंडीज माउंटेन रेंज जो है आपको साउथ अमेरिका में ही देखने को मिलेगी। और एक डेजर्ट भी आपको देखने को मिलेगा चिले में, जिसको एटाकामा डेजर्ट के नाम से जाना जाता है और ये कई बार एग्जाम में जो है यहाँ पे पूछा गया है। और चिले एक सदर्न मोस्ट कंट्री है पूरी दुनिया की, एंटार्क्टिका के पास में है और अपनी बॉर्डर ये पेरू से शेयर करती है, बोलीविया से शेयर करती है और अर्जेंटीना से शेयर करती है। और मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूं कि साउथ पैसिफिक ओशन और साउथ अटलांटिक ओशन के बीच दो देश आते हैं, वो है उनमें से एक है अर्जेंटीना और दूसरा है चिले। तो दोनों को बहुत अच्छे से याद रखना। और चिले की डेमोग्राफी भी एक बार देख लो तो चिले की जो नेशनल लैंग्वेज है वो है स्पेनिश। एथनिक ग्रुप में सबसे ज़्यादा जो है वाइट लोग आपको देखने को मिलेंगे और सबसे ज़्यादा यहाँ पे क्रिश्चियनिटी को फॉलो किया जाता है, तो करीब 63% जो लोग हैं वो क्रिश्चियनिटी को फॉलो करते हैं। इसके अलावा 45% जो है रोमन कैथोलिक लोग हैं। अब रोमन कैथोलिक कौन है? जब आप वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ोगे तब जो है रोमन कैथोलिक का रोल आपको देखने को मिलेगा। तो चिले की आबादी में 45% रोमन कैथोलिक लोग भी हैं। अब अगर हम बात करें इलेक्शन प्रोसेस की, तो जो प्रेसिडेंट है वो डायरेक्टली इलेक्ट होते हैं एब्सोल्यूट मेजोरिटी से। अब एब्सोल्यूट मेजोरिटी मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। एब्सोल्यूट मेजोरिटी वो होती है कि सिंपली एक वोटिंग का जो है यहाँ पे क्राइटेरिया डिसाइड कर दिया जाता है कि इतने वोट जो है चाहिए ही चाहिए हैं और उससे ज़्यादा जिसको वोट मिलेंगे वो जो है यहाँ पे जीतेगा, तो, तो उसको एब्सोल्यूट मेजोरिटी जो है यहाँ पे कहा जाता है। और इसी तरीके की इलेक्शन प्रोसेस जो है फॉलो करी जाती है चिले में। और 1989 के पहले जो प्रेसिडेंट है उसको सिंपल मेजोरिटी से जो है यहाँ पे इलेक्ट किया जाता था, लेकिन अब जो है एब्सोल्यूट मेजोरिटी से जो है यहाँ पे उसको इलेक्ट किया जाता है। और रिसेंटली ये जो इलेक्शन हुए हैं उसमें Gabriel Boric जो है, जो कि सोशल कन्वर्जेंस पार्टी के हैं और सबसे यंगेस्ट जो है प्रेसिडेंट बन गए हैं चिले के। उसके साथ साथ ये यंगेस्ट लीडर भी हैं साउथ अमेरिका के। और चिले में 1970 से लेकर 1980 तक जनरल ऑगस्टो का यहाँ पे आपको डिक्टेटरशिप देखने को मिलेगी। और जो Boric हैं उन्होंने लोगों से यहाँ पे वादा किया है, जो, जो चिले के लोग हैं उनसे यहाँ पे वादा किया है कि हम जो है चेंजेस लाएंगे सोसाइटी में। जिस तरीके के इकोनॉमिक क्राइसिस आपको देखने को मिले हैं उससे काफ़ी बेहतर इकोनॉमी जो है अब आपको देखने को मिलेगी। तो मेनली चिले के जो न्यू प्रेसिडेंट है वो काफ़ी कुछ वर्क करेंगे। तो अब देखना होगा क्या होगा कि जो नए प्रेसिडेंट बने हैं वो क्या करते हैं चिले में। और अगर आप इंडिया और चिले के रिलेशन देखोगे तो काफ़ी अच्छे रिलेशन है इंडिया और चिले के। आपको इंडिया की एम्बेसी सेंटियागो में देखने को मिलेगी, इसके अलावा चिले की एम्बेसी न्यू दिल्ली में भी देखने को मिलेगी। 1956 में ही जो है यहाँ पे एग्रीमेंट साइन हो गया था कॉपरेशन का, और इंडिया और चिले के बीच में काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट भी जो है साइन हुए हैं। तो एट लास्ट वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे। हमारा क्वेश्चन था कि चिले की करेंसी क्या है।
तो ऑप्शन है Chilean peso, Chilean dollar, Chilean euro है चिलियन रिया। तो चिलियन पीसो जो है सही आंसर है। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिला होगा। अपने ओपिनियन कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।